कल मेरा एक दोस्त मेरे पास भागता हुआ आया और बोला कि भाई हम तो पहले ही लुटे हुए थे, अब सरकार भी हमारे पीछे पड़ चुकी है। Stockmarket में बहुत मुश्किल से थोड़ा बहुत पैसा बनता है, उसके पीछे टैक्स वगैरह ब्रोकरेज बन जाता है। तो भाई मुश्किल से जो फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं ना, उनके जीवन में इतना स्ट्रगल लिख रखा है जितना कि एक नॉर्मल ट्रेडर की ज़िंदगी में नहीं होता है। लेकिन यहाँ कहानी ख़त्म नहीं होती, कहानी शुरू होती है। यहाँ पे देखो 19 जून को एक न्यूज़ आती है Stockmarket में कि जो भी लोग फ्यूचर एंड ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं या फिर फ्यूचर ऑप्शन ट्रेडिंग के जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं वो एक स्पेकुलेटिव इनकम मानी जाएगी और इसमें यहाँ पे जो टैक्स है वो TDS बढ़ा दिया जाएगा और जो भी टैक्स होगा अब 30% तक लगने वाला है। बोले तो ये एक फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए एक बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि ऐसे टाइम पे भाई ये जो ट्रेडर होते हैं, हम सभी जो फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं, हम जानते हैं इस ट्रेडिंग के फील्ड में पैसा बनाना मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रेटजी फॉलो करना, माइंडसेट फॉलो करना, एक तरीके से पूरा का पूरा सेटअप, उसके बाद भी ऑपरेटर हमारे पीछे पड़े हुए होते हैं। तो ऐसे टाइम पे हम थोड़ा बहुत पैसा बना भी लेते हैं तो उसके ऊपर अगर 30% टैक्स दे तो भाई हमारी तो कुछ वैल्यू नहीं रहती है। और अगर सरकार इसे स्पेकुलेटिव इनकम के अंदर डाल देती है तो हमें बहुत सारे जो बिजनेस इनकम के बेनिफिट मिलते हैं। अभी के टाइम पे देखो फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग को एक बिजनेस इनकम के अंदर कंसीडर किया जाता है। तो अगर ये स्पेकुलेटिव के अंदर आ जाएगा तो फिर अभी हम बोलते हैं कि भाई क्या करता है, ट्रेडिंग करता है, ऑप्शन ट्रेडिंग करता है, तो ठीक है हम बिजनेस कर रहे हैं, ऐसा कह सकते हैं। बाद में हम नहीं कह सकते, बाद में ये स्पेकुलेटिव इनकम को आने के बाद कि भाई तू तो सट्टेबाज है, तो हमारी जो ये चीज़ है कोई भी हमें सट्टेबाज कह सकता है। तो अब देखो आखिर ये स्टेटमेंट कैसे आया, आखिर क्या चीज़ें हैं, पूरी प्रोसेस, हर एक चीज़ इन डिटेल हम इस वीडियो में जानने वाले हैं दोस्तों। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो और अपने सभी दोस्तों को भी ये शेयर कर देना ताकि उनको भी जो है मदद मिल सके और वो एक सभी चीज़ों को अच्छे से समझ सकें। अभी कितना टैक्स लगता है, कैसे पूरी प्रोसेस अगर ऐसी होती है तो क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है, सब कुछ एक ही वीडियो में, ठीक है। अब देखो सबसे पहले आप ये जान लो कि अगले महीने ऐसा माना जा रहा है कि भाई बजट आने वाला है। अब आप बोलोगे भाई यहाँ कहाँ से बजट आ जाएगा, 1 फरवरी को तो आया था अभी बजट। तो दोस्तों 1 फरवरी को जो बजट आया है वो था इंटरिम बजट। अब इंटरिम बजट क्या होता है, देखो इंटरिम बजट जब किसी साल इलेक्शंस होते हैं उस साल दो तरीके के बजट पेश किए जाते हैं। क्यों पेश किए जाते हैं? क्योंकि इलेक्शंस की वजह से यहाँ पे जो बजट है उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें अगर की जाएगी तो उस बजट के कारण जो भी सरकार अपना बजट पेश करेगी उसको बहुत सारे फ़ायदे हो सकते हैं, ठीक है। तो देखो, निर्मला जी सीतारामन ने ही इंटरिम बजट पेश किया था, जिसमें कि डिफेंस सेक्टर को, एजुकेशन सेक्टर को, बहुत सारी छोटी छोटी योजनाएं थी उन पर ध्यान दिया, लेकिन कोई भी बड़ा स्टेटमेंट यहाँ पे नहीं दिया था। बहुत ही छोटा ये बजट पेश किया, उसमें सबसे छोटा बजट यही था, ठीक है, जिसमें कि 15-20 मिनट में सारी चीज़ें ख़त्म। लेकिन देखो अब आएगा जो बजट सबसे मेन होने वाला है, और उस बजट में जो भी सेक्टर है सभी सेक्टर पे ध्यान दिया जाता है और हर चीज़ यहाँ पे आपको जितना भी सरकार के पास पैसा पड़ा है ना, उसको कहाँ कहाँ पे खर्च करना है, सारी जानकारी हमें यहाँ पे दे दी जाएगी, ठीक है। तो ये पूरा प्लान बनाने में सरकार लगे हुई है और लगे हाथ यहाँ पे <laughs> रिपोर्ट निकल के आती है कि ठीक है, बजट के साथ साथ हम कहीं कुछ चीज़ें हैं जहाँ पे टैक्स बढ़ाने वाले हैं, और वो टैक्स कहाँ पे बढ़ाएंगे, वो है फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग के ऊपर, ठीक है। लाइक अभी के ये ऐसा मान रहे हैं कि ये एक लॉटरी सिस्टम है जहाँ पे कोई बंदा कभी पैसा बना लेता है तो उसमें से तीस परसेंट हम रखेंगे। ऑलरेडी जो सरकार है उन्होंने हर जगह पे टैक्स ठोक रखा है और हमें कुछ भी खरीदना बेचना हो, प्रॉफिट हो लॉस हो, हम ऑलरेडी टैक्सेस पे करते हैं यहाँ पे, ओके। और भी बहुत सारी न्यूज़ वगैरह हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ ये ध्यान रखिएगा कि अगले महीने जुलाई के अंदर बजट आ सकता है, और अभी के टाइम पे जो ये जो भी आप न्यूज़ देख रहे हो फ्यूचर एंड ऑप्शंस के ऊपर जो टैक्स बढ़ाया जाएगा, ये एक तरीके से प्रॉपर स्टेटमेंट नहीं है जब तक कि यहाँ पे इसको एक प्रॉपर वे में यहाँ पे पब्लिक में कहा नहीं जाए। अभी के टाइम पे ये एक रिपोर्ट है, ठीक है, लेकिन हो सकता है इसी के इर्द गिर्द ये भी यहाँ पे बता दी जाए कि ये लग सकता है टैक्स, या इससे छोटी चीज़ की तो भाई तीस परसेंट नहीं तो पंद्रह परसेंट टैक्स लग जाए, तो होने को कुछ भी हो सकता है। ये न्यूज़ आई है तो कहीं ना कहीं कुछ तो होना ज़रूर है, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। अब हम बात कर लेते हैं आखिरकार ये फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग होती क्या है। तो बस एक छोटा सा टाइम में समझने वाला है, क्योंकि जो लोग नहीं जानते हैं कम से कम वो जान लाएँ, वीडियो को एंड तक अच्छे से वो समझ पाएंगे। देखो, फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग होती है एक ऐसा डेरिवेटिव सेगमेंट बनाया गया मार्केट के अंदर, जहाँ पे कोई भी स्टॉक है, कोई भी इंडेक्स के, उसके अंदर आप ट्रेडिंग कर सकते हो और अपनी पोजीशन को हेज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या होता है, मान लो कोई भी स्टॉक है, टाटा स्टील मान लेते हैं, टाटा स्टील का स्टॉक है। अब यहाँ पे दो तरीके के लोग होते हैं और दो कॉन्ट्रैक्ट बनाए जाते हैं। जैसे कि किसी को लगता है कि मार्केट में तेज़ी आ सकती है तो वो कॉल ऑप्शन को खरीद सकता है, तो इसके लिए एक बायर चाहिए होगा जो कॉल ऑप्शन को खरीदेगा और कॉल ऑप्शन को यहाँ पे खरीदने वाला होगा। यहाँ पे बहुत सारे लोग कॉल ऑप्शन को बेचने वाले भी होते हैं, ठीक है। तो इसके इन कॉन्ट्रैक्ट को कहा जाता है ऑप्शन बाइंग, यानी कि एक शर्त लगाई जाती है कि मेरे को लग रहा है अगर मार्केट में तेज़ी आएगी तो वो शर्त होती है, उसे हम ऑप्शन कहते हैं। और उस बंदे को एक प्रीमियम पे करना होता है, यानी कि कुछ पैसा देना है, और अगर वो उसने बताया उस टाइम तक मार्केट में तेज़ी आती है तो उसको अच्छा पैसा बनाने का मौका मिलता है। लेकिन अगर तेज़ी नहीं आती है और जो टाइम बता रखा है वहाँ तक उसकी प्राइस के पास नहीं पहुँच सकता है कोई कॉन्ट्रैक्ट, तो वो यहाँ पे जो पैसा दिया है वो ज़ीरो हो जाता है। ठीक है, तो एक तरीके से यहाँ पे सबसे कम पैसा लगा के ज़्यादा पैसा बनाया जा सकता है। और इसी रीज़न से इस ट्रेडिंग के अंदर जितने भी नए लोग होते हैं, जो बिगिनर होते हैं, बिना सोचे समझे और सीखे, ठीक है, ज़्यादातर टाइम में हम देखेंगे लोग यहाँ पे सीखते नहीं हैं और अपने माइंडसेट पे कंट्रोल नहीं होता है, क्योंकि उनको लगता है कि भाई अगर मैं दस हज़ार रुपये लगा के एक दिन में हज़ार रुपये बना सकता हूँ तो उनको दूसरी चीज़ें छोटी लगने लग जाती है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पूरे दिन काम करते हैं और तीन सौ चार सौ रुपये कमाते हैं, लेकिन Stockmarket में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अपना पैसा डबल कर बैठते हैं, तीन गुना कमा लेते हैं। कोई दिन के लाख कमा रहा है, कोई पचास हज़ार कमा रहा है, कोई दस हज़ार कमा रहा है। और ऐसे लोगों को देखकर उनका थॉट प्रोसेस, माइंडसेट होता है वो ग्रीड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और उस वजह से उनको जो लालच है वो सीखने पर ध्यान नहीं देते हैं, बल्कि पैसा जल्दी से अमीर बनने पर ध्यान देते हैं। और इस रीजन से लोगों को यहाँ पे ऑप्शन ट्रेडिंग में सबसे ज़्यादा लॉस होता है और सबसे ज़्यादा लोग यहाँ पे ऑप्शन ट्रेडिंग में ही कूदते हैं। अगर समंदर में तैरना नहीं जानते हो तो कोई बंदे को वहाँ पे एंट्री नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे छोटे से इस चीज़ से समझ चुके हो कि भाई ऑप्शन ट्रेडिंग क्यों रिस्की है और कैसे लोग यहाँ पे लॉसेस भी करते हैं और होती क्या है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों, जो कि है SEBI. सरकार का ये मानना है कि हम ये जो टैक्सेस बढ़ाने वाले हैं इससे ऑप्शन ट्रेडर को लॉसेस से बचा सके, ठीक है। यानी कि 90% जो traders हैं वो लॉस करते हैं Stockmarket में। और ये बात कौन कह रहा है? ये बात कह रहे हैं SEBI. SEBI की रिपोर्ट के अनुसार 10 में से 9 लोग हैं वो फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग में लॉसेस में बैठे हुए हैं। उनका जो एवरेज लॉस है अगर हम बात करें तो पचास हज़ार के आसपास है, ठीक है, जबकि एवरेज प्रॉफिट चौंतीस सौ या पैंतीस सौ रुपये के आसपास ही है। और यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ है कि जो अगर कोई बंदा यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी बनाता है तो उसको यहाँ पे जो पैसा है वो ट्रांजैक्शन कॉस्ट के अंदर चला जाता है और ब्रोकरेज के अंदर ख़त्म हो जाता है। और इस प्रकार से उस ब्रोकर ने अगर मान लो किसी बंदे ने थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी बनाया है तो पूरे समंदर में से देख लो चुल्लू भर के पानी निकालना होता है और उसके बाद आपको पता है कितना हाथ लगता है ना। तो ऐसी सिचुएशन है यहाँ पे।
तो इस वजह से जो 90% लोग हैं वो ट्रेडिंग में लॉसेस करते हैं और ये SEBI की रिपोर्ट है और इनका ये मानना है कि भाई अगर हम टैक्स बढ़ा देंगे तो लोग ट्रेडिंग कम करेंगे और उसकी वजह से यहाँ पे पैसा लोगों को लॉसेज होने से हम बचा सकते हैं। लेकिन ये एक गलत नज़रिया है क्योंकि ऐसा इनको करने से सरकार को सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है, क्योंकि लोग ट्रेडिंग करेंगे कुछ ना कुछ तो करेंगे और इसके बजाय कुछ अलग यहाँ पे क्राइटेरिया सेट करना चाहिए था इनको, जिससे कि एक्चुअल में लोगों को हेल्प हो। यहाँ पे लोगों के ऊपर और भी ज़्यादा भार बढ़ सकता है क्योंकि बहुत सारे ट्रेडर अच्छा पैसा भी बनाते हैं, बहुत सारे लोग सीखते भी हैं, ठीक है। और देखो हर जगह जो लोगों की साइकोलॉजी है उसको बदला नहीं जा सकता है, जब तक वो खुद पे काम नहीं करेंगे तब तक दूसरे की साइकोलॉजी पे कुछ भी नहीं हो सकता है, ठीक है। तो 90% लोग लॉसेज में कुछ भी कर लो रहेंगे। हो सकता है कुछ लोग यहाँ पे ट्रेडिंग को बंद कर दें, बट उतना ज़्यादा वो जो इम्पैक्ट है सबसे ज़्यादा सरकार को मज़ा आने वाला है और सरकार को बहुत ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पे देखने को मिलेगा क्योंकि वो टैक्स बन रही है। अब देखो सरकार ने क्या कहा है कि हम इसको स्पेकुलेटिव इनकम के अंदर डालने वाले हैं। अब भाई साहब ये स्पेकुलेटिव इनकम क्या होती है, ठीक है। तो देखो एक ऐसी इनकम जो कि यहाँ पे सट्टा, अगर कोई भी बंदा सट्टा लगा रहा है उसे ही स्पेकुलेटिव इनकम कहा जाता है। सट्टे से मतलब क्या है कि जिसके अंदर कुछ भी दिमाग वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको पैसा लगाना है। कलर ट्रेडिंग चल रही है इन दिनों, इसे एक कलर ट्रेडिंग गलत है क्योंकि ट्रेडिंग उसे कहते हैं जिसे हम कुछ भी खरीदते हैं बेचते हैं। यहाँ पे कुछ खरीदना बेचना नहीं है, यहाँ पे सिर्फ प्रेडिक्ट करना है। किस्मत में अगर आपके होगा तो कुछ पैसा बन जाएगा, लेकिन हर बार देखो कभी किसी बंदे की किस्मत साथ नहीं देती है, ठीक है। Stockmarket में हमारी स्किल काम आती है। तो भी आप सोचो कि भाई यहाँ पे पैसा ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर 90% लॉस गंवा रहे हैं, ठीक है, जो कि स्किल का काम है। चार्ट एनालिसिस करनी है, सही प्रेडिक्ट करना है और राइट टाइम पे स्ट्रेटजी फॉलो करनी है, रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना है। अगर ये चीज़ें भी फॉलो नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पे तो कुछ फॉलो ही नहीं करना है ना। यहाँ पे तो अगर पाँच आपको लगता है तो पाँच सिलेक्ट कर दो, वहाँ पे नंबर अगर दूसरा कलर आ गया आपका पैसा गया, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पे जो गेमिंग प्लेटफॉर्म है बहुत सारे, उन्हें यहाँ पे जो लोग अगर यहाँ पे गेमिंग प्लेटफॉर्म पे पैसा लगाते हैं तो आपको पता होगा एमपीएल पे कोई भी एक करोड़ रुपए जीतता है तो उसको तीस परसेंट यहाँ पे गवर्नमेंट को पैसा पे करना होगा, है ना। उसके बाद उसको चार परसेंट सेस पे करना होगा। तो मेन पैसा तो यहाँ पे गवर्नमेंट ले जा रही है जो कि बिना कुछ किए। तो इस प्रकार से गवर्नमेंट का प्लान ये है कि इन जो फ्यूचर एंड ऑप्शंस वाले जो traders हैं इनको भी यहाँ पे फेंक देते हैं, जिससे कि हमें टैक्स से भी इनकम बढ़ जाएगी और उसके अलावा एक जो ऑप्शन ट्रेडिंग या फिर जो भी लोग traders हैं उनको इनकम टैक्स में बेनिफिट मिलता है। वो क्या बेनिफिट मिलता है चलिए मैं आपको बताता हूँ आगे।
ठीक है, तो यहाँ पे देखो कि सरकार जो भी टैक्सेस लेती है उसके लिए वो एक टैक्स स्लैब बनाती है। टैक्स स्लैब का मतलब यहाँ पे जितनी इनकम होगी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे टैक्स डिसाइड किया जाता है। जैसे कि अगर मान लो कोई बंदा तीन लाख रुपए कमाता है, उसकी सालाना इनकम तीन लाख रुपए है, तो उसको कुछ भी टैक्स वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि ये जो टैक्सेस होते हैं जीएसटी वगैरह, ये अलग अलग प्रोडक्ट्स पे लगते हैं, लेकिन एक्चुअल इनकम के ऊपर यहाँ पे कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। नेक्स्ट है गाइस, किसी बंदे की मान लो इनकम तीन से छः लाख के आसपास है तो उसको पाँच परसेंट यहाँ पे पैसा देना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद देखो छः से नौ लाख रुपए अगर किसी बंदे की इनकम है तो उसको दस परसेंट यहाँ पे पैसा देना पड़ेगा, जो भी इनकम है उसका। किसी बंदे की इनकम नौ से बारह लाख है तो उसको पंद्रह परसेंट पैसा देना पड़ेगा। ठीक है, किसी बंदे की इनकम बारह लाख से पंद्रह लाख रुपए हैं तो वो बंदा यहाँ पे बीस परसेंट टैक्स देगा। और कोई भी मान लो यहाँ पे पंद्रह लाख रुपए से अगर ज़्यादा पैसा कमाता है तो उस बंदे को यहाँ पे जो पैसा देना पड़ेगा वो तीस परसेंट टैक्सेस देना पड़ेगा। ठीक है, अब इसमें से ऐसा नहीं है कि मान लो कोई पंद्रह लाख कमा रहा है तो डायरेक्ट तीस परसेंट कट हो जाएगा, यहाँ पे इन टैक्स स्लैब के अकॉर्डिंग वो कट किया जाता है। तो पहले छः लाख रुपए तक यहाँ पे पाँच परसेंट लगेगा उसका, फिर दस लाख तक दस परसेंट लगेगा, फिर बारह लाख तक पंद्रह परसेंट लगेगा, फिर बारह से पंद्रह लाख तक बीस परसेंट। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे बंदा पंद्रह लाख तक पहुँचेगा तब तक इन सभी स्लैब्स का यूज़ करके उसको यहाँ पे टैक्सेस है वो काटा जाएगा और फिर जो टैक्स लगेगा वो ऐसा ऐसे समझिए पंद्रह लाख से ऊपर पंद्रह लाख ये बीस लाख हो सकता है। ठीक है, तो पंद्रह लाख से ऊपर जो भी उसका पैसा बनेगा उसके ऊपर तीस परसेंट है। तो कोई बंदा बीस लाख रुपए कमाता है तो उसको तीस परसेंट जो टैक्स देना होगा वो सिर्फ पाँच लाख रुपए पे देना होगा, क्योंकि पंद्रह लाख से ऊपर की जो इनकम है वो पाँच लाख में आती है, यानी वो पंद्रह से बीस लाख है तो उसके ऊपर वो इनकम होती है। ठीक है, कहने का मतलब आप समझ जाइए इसको, और हम डिटेल से समझने के लिए आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो तो मैं और आपको जानकारी दे सकता हूँ अधिक। <clears throat> ठीक है, वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना आपकी इस टैक्स रिजीम के बारे में, और जो भी सरकार ये प्लान बना रही है क्या वो सही है या नहीं है, ज़रूर बताना। ठीक है, अब देखो यहाँ पे जो लोग फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं अभी के टाइम पे उनको क्या बेनिफिट मिलते हैं। ठीक है, तो guys future and option transaction जो भी होते हैं सेक्शन 44 एडी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे जो भी प्रॉफिट और लॉसेस होता है वो हम बिजनेस इनकम के अंदर कंसिडर किया जाता है। बोले तो हम इसको धंधा मान सकते हैं। तो जो भी लोग बिजनेस करते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे उनका टैक्स तैयार करते हैं और टैक्स बनता है। अगर इससे चीज़ को हम देखें यहाँ पे, तो मान लो अगर कोई ट्रेडर है जिसको यहाँ पे ट्रेडिंग में कुछ लॉसेस हो जाता है, तो वो बंदा क्या कर सकता है, इस टैक्स रेट का यूज़ करके यहाँ पे उसको जो बेनिफिट मिलेगा वो मिलेगा सेक्शन 44 एडी के अकॉर्डिंग जो भी उसका लॉसेस बन रहा है, है ना, जो भी उसको टैक्स लगा है उस टैक्स में से वो रिडीम कर सकता है, ठीक है। तो ये उस बंदे को फ़ायदा हो सकता है कि भाई मेरे को मान लो यहाँ पे पचास हज़ार का ट्रेडिंग के अंदर लॉस हुआ है, ठीक है, तो अब मैं उस लॉस को अगले आठ साल तक क्या कर सकता हूँ, कैरी फॉरवर्ड कर सकता हूँ। तो मान लो मेरी जो भी इनकम होगी उसके ऊपर जो भी टैक्स लगा होगा, ठीक है, तो वो जो टैक्स है ना वो क्या करूँगा मैं, मैं गवर्नमेंट को पे नहीं करूँगा और ये जो मेरा पचास हज़ार का जो लॉस है उससे मैं कटवा दूंगा, ठीक है। तो मतलब अगर आपकी जो भी इनकम हो रही है हर साल, उस इनकम को आप क्या कर सकते हो, जो भी ट्रेडिंग के अंदर लॉसेस हुआ है तो जब भी आईटीआर फिल करते हैं हम वहाँ पे उसको सेट ऑफ करवा सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से क्या है कि हम जो भी traders हैं उनको ये और एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल रहा था कि भाई अगर ट्रेडिंग में मान लो लॉस हो भी गया है तो उस लॉस को उन्हें एक्स्ट्रा टैक्स नहीं पे करना पड़ रहा है कि भाई मान लो हमें आज जो लॉस हुआ है तो उसके ऊपर भी टैक्स लग रहा है प्रॉफिट पे। कल मान लो किसी बंदे को अच्छा प्रॉफिट हुआ है तो उस प्रॉफिट के ऊपर जो टैक्स लगेगा वो वो अपने लॉस से कटवा सकता है। आई होप आप ये चीज़ों को समझ हो रहे होंगे। तो सेट ऑफ योर लॉसेस, तो ये मेन चीज़ है कि भाई अगर फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग को बिजनेस इनकम माना जाता है तो हम अगर लॉसेस भी करते हैं तो उसको अपने जो टैक्स है जब आईटीआर फिल करते हैं तो अपने टैक्सेशन में उसको कटवा सकते हैं, <clears throat> ठीक है। तो हमें अलग से आईटीआर में और पैसे भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा अगर ये बिजनेस इनकम में नहीं आए तो। उसके बाद देखो आपको हर कोई जुआरी बोल सकता है जो लोग ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं उनको, कि क्योंकि जब ये बिजनेस इनकम में नहीं आएगी और स्पेकुलेटिव इनकम में आ जाएगी, है ना। तो स्पेकुलेटिव का मतलब ही यही हुआ कि जुआ। तो आपको हर कोई सट्टेबाज जुएबाज बोल सकता है जो लोग ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं, और आप जो भी प्रॉफिट करोगे उसके ऊपर आपको तीस परसेंट पैसा पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऑलरेडी दे ऑप्शन ट्रेडर मान लो कोई बंदा हज़ार रुपये बनाता है तो यहाँ पे जो गवर्नमेंट है तीस परसेंट पैसा आपसे ले लेगी। उसके बाद एसटीटी चार्जेस वगैरह, बहुत सारे अलग अलग हमें ब्रोकरेज वगैरह सारी चीज़ें पे करनी पड़ती है। कुल मिला के वही है कि चुल्लू पर समुंदर में से चुल्लू पर पानी भी अब थोड़ा मुश्किल से निकलने वाला है, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक आप समझ चुके होंगे कैसे यहाँ पे जो ऑप्शन ट्रेडिंग है उन पे लॉसेस प्रॉफिट का होगा। और एक्चुअल चीज़ है ये जो है अभी स्टेटमेंट, ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं होने की वजह से हम ऐसा नहीं कह सकते कि ये चीज़ लागू हो ही जाएगी। हो सकता है बस सरकार अलग कुछ लेके आ जाए, ये एक बहुत बड़ी चीज़ हमें बताए कि भाई तीस परसेंट पैसा लें और पाँच या दस परसेंट लगाए तो लोगों को लगेगा हाँ चलो यार तीस परसेंट से कम ही लगाया है। तो <clears throat> आपको बड़ा दिखा के आपके पीछे एक छोटी सी चीज़ ला सकते हैं या फिर अलग-अलग कुछ भी ये कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में जो फ़ायदा है वो सरकार का है। अगर ऑप्शन ट्रेडर का एक्चुअल में कुछ फ़ायदा करना है, बहुत सारी मार्केट में एक्सपायरीज लेके आ गए, पहले एक एक्सपायरी थी तो इन इतनी एक्सपायरीज में सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है वो ऑपरेटर को है, क्योंकि ऑपरेटर हर दिन अपनी पोजीशन को अच्छे से दोनों तरफ दबा के बैठ जाता है, बीच में ऑप्शन ट्रेडर को फंसा के बैठा रहता है, ठीक है। तो पहले मार्केट जो मोमेंटम करता था ऐसे मोमेंटम भी होते नहीं है, तो ऑप्शन ट्रेडर्स के पास हो सकता है कि आपको एक्सपायरी ज़्यादा मिल रही है, लेकिन आपको लॉसेस ज़्यादातर इसी कारण से हो रहे हैं क्योंकि इनका माइंडसेट ज़्यादातर यहाँ पे जो ग्रीड है चेंज कर दिया गया है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो और यहाँ पे आपकी क्या जानकारी है ज़रूर बताना, आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना।